असलाम वालेकूम मैं हूँ तलत और आप देख रहे हैं तलत फूट आज मैं आपके लिए लेकर आए हूँ बहुत ही टेस्टी पर उतनी ही आसान सी सिंपल सी रेसिपी ठाने के बाद आपको यकिन नहीं होगा कि यह इतनी कम चीज़ें से बनने वाली है इतनी टेस्टी भी हो सकती है तो चले शुरू करते हैं सिंपल सी पास्टा बनाने के लिए देखें यहां पर मैने ले लिया है दो लिटर पानी और उसमें जब इक उब लुबाल हलके से आ जाए तो डाल दे इसमें पास्टी तो फ्रेंड यहां पर आप किसी भी स्रीप का मैर्णिया पास्टा आ और यहां पर मैंने डाला है एक चमश के करीब वाइट ओयल और इसे एक बर चला दें ताकि नीचे पास्ता लगे नहीं यह तीन-चार मिरेट में बॉयल हो जाएगे तो देखे फ्रेंड यह बॉयल हो चुके है और इसे मैं थोड़ा सा ठंडा पानी में डाल कर इसे अच्छे और साथ ही डाले इसमें बटर तो जैसे मैंने कहा था कि इस पास्ता वाली रेसिपी जो है बहुत ही कम चीजों से बन जाती है इसमें बहुत सारे मीर्च मसाली वगरे नहीं होते हैं तो फ्रेंड देखी मेल्ट हो चुका है अच्छे से यहां पर मैं डालूंगी अब मैं छ प्राई करना है तो देखें यहां पर हो गया है हलका सक गुलाबी और अब इसमें डाल दोंगी में दो टमाटर के प्योडी या अब घर पे पिसके भी इसे बना सकती है तो इसे अच्छे से मिक्स कर लें प्यास के साथ तो टमाटर प्याज अच्छे से बहुन चुका था तो यहां पर मैं डालूंगी एक सि लिड़ चमस्त टमाटर सौस कितना खुबसुरत कलर आया है यह प्याज और टमाटर टमाटर सौस की फ्रेंड तो देखें यह भी बहुन चुका है अच्छे से और इस टमाटर प्यास वाली ग्रेवी में भी डालना है थोड़ा सा नमक आप अपनी टेस्ट के मताबी खेले और साथ ही डाले इसमें थोड़ी सी करम मसाला पाउडर और हाफ चमच के करें लाल मिर्च पाउडर देखे ये अच्छे से समिक्स हो चुका है अब मैं इसमें डा लिए तो चले अब इसमें डालते हैं पास्ता और अब इसमें डालूंगी मैं एक यार लेड़ कप के करीब दूद तो दूद इस रेषिपी में बहुत ही जरूरी है और इसे हमें अच्छे से मिला देना है समय। दूद डालने से इसमें तीखा पन कम हो जाता है और इसमें आप चाहें तो यहां पर थोड़ा सा चली फ्लेक्स भी डाल सकती हैं अब आखरी स्टेप यह रहेगी कि हमें डालना है यहां पर चीज तो चले यहां थो तीन मिलेड के लिए इसे तरह से कवर करके हमें कुप करना आए चेक करते हैं तो चीज मेल्ट हो चुका है फ्रेंड अ ब्लेक पेपर का भी इस्तेमाल कर सकती हैं यहां पर मैंने लाल मिर्च भस नाम का ही दिया है थोड़ी से और चिल्ड फ्लेक्स भी मैंने थोड़ी से ही डाले है क्योंकि मेरे बच्चे को ज्यादर तीखा पसंद नहीं आती है यह रेड़ी हो गया है बनके तो चले इसे सर् प्राइब करें और मुझे कमें बॉक्स में बता है तो फिर मिलूगी मैं अगले रेसिपी के साथ तब तर के लिए आफीस और नए है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो पसंद आए तो लाइक करना ना भूंगे नोटिफिकसन भी पजाहे दिए